हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई और दमदार वीडियो में। चलिए आज हम आपको द्विघात समीकरण के मूल पूर्ण वर्ग विधि से ज्ञात करना सिखाएं, यानी कि ये जो यहाँ पर द्विघात समीकरण दिया गया है इसको हम पूर्ण वर्ग विधि से इसके मूल कैसे ज्ञात किए जाते हैं सब कुछ अच्छी तरीके से बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, सर्वप्रथम आपको क्या करना है, जो भी समीकरण दिया जाए सर्वप्रथम आपको वहाँ पर लिख लेना है। जैसे देखिए यहाँ पर हम लिख लेते हैं two x square minus seven x plus three is equal to zero. ठीक है दोस्तों, अब इसमें हम क्या करना है, देखिए दोस्तों आपको देखना है कि x का गुणांक कौन सा है और जो x का गुणांक रहेगा उसी का आपको पूरे में भाग दे, सॉरी x स्क्वायर का गुणांक, यानी कि जो x स्क्वायर का गुणांक रहेगा उसी से पूरे समीकरण में आपको भाग दे देना है। तो यहाँ पर देखें तो x स्क्वायर का गुणांक दो है, तो दो से पूरे समीकरण में हम यहाँ पर भाग दे देंगे। और किसी किसी समीकरण में क्या होता है, x का गुणांक नहीं रहता है, तब उस स्थिति में क्या करेंगे आप, जो मध्य वाला होगा उसको आप फिर अच्छी तरीके से किया जाता है, उसको अभी आगे बताएंगे। तो पहले देखिए इसमें क्या करेंगे, दो से पूरे समीकरण में भाग दे देते हैं। देखिए दो से पूरे समीकरण में समीकरण में भाग देने पर, तो अब देखिए दोस्तों इसमें हम क्या करेंगे, दो से पूरे समीकरण में भाग दे देंगे। जैसे देखिए दो एक्स स्क्वायर बटे दो माइनस सात एक्स बटे दो प्लस तीन बटे दो बराबर जीरो। अब देखिए इसमें जब दो से हम भाग दे देंगे तो इसका दो से दो जो है वो कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर माइनस सात बटे दो एक्स प्लस तीन बटे दो बराबर में जीरो। ओके दोस्तों, अब क्या करना है, देखिए यहाँ पर जो बीच वाली देखिए यानी कि ये जो x square minus seven upon two x plus three upon two है, तो मध्य वाला जो है इसका जो सात बटे दो है इसका हम आधा निकालेंगे, और आधा निकालने के लिए क्या करेंगे, इसमें हम दो से भाग देंगे, तो आधा निकालेंगे और जो आएगा उसको हम क्या करेंगे, दोनों पक्षों में जोड़ देंगे, यानी कि जो इसका आधा आएगा उसको दोनों पक्षों में जोड़ देंगे। तो इसका आधा निकालने के लिए देखिए दोस्तों हम इधर साइड में कर लेते हैं सेवन अपान टू में जो हम टू से ही भाग देंगे तो ये क्या हो जाएगा, सेवन अपान फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, सेवन अपान फोर। और जो सेवन अपान फोर आया है इसका हम स्क्वायर दोनों पक्षों में जोड़ देंगे, तो सेवन अपान फोर का स्क्वायर क्या होगा, सात सत्ते उनचास और फोर फोर जो गुणा होगा वो सोलह हो जाएगा। तो कैसे करेंगे देखिए, x square minus seven upon two x और इसमें क्या करेंगे प्लस में देखिए यहाँ पर जो सेवन अपान फोर का जो स्क्वायर करेंगे तो वो हो जाएगा, देखिए लिख ही देते हैं सेवन अपान फोर और इसका स्क्वायर इस तरीके से, ठीक, और प्लस थ्री अपान टू बराबर में देखिए इधर सेवन अपान फोर का स्क्वायर। अब देखिए जो हम इसको गुणा कर रहे हैं इसलिए कर रहे हैं ताकि यहाँ से यहाँ तक जो है ये एक पूर्ण वर्ग के रूप में चेंज हो सके, पूर्ण वर्ग के रूप में ये a square minus two a b plus b square के रूप में चेंज हो जाए और इसको हम ए माइनस बी का स्क्वायर लिख सकें। ओके दोस्तों, तो अब यहाँ पर देखिए कैसे होगा, देखिए अब इस यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के यहाँ तक आप देखें तो ये एक A square minus two A B plus B square के रूप में चेंज हो चुका है। कैसे? आप यहाँ पर यदि x को a मानते हैं तो x का square minus two A B और टू गुणे ए की जगह पर आप x रखेंगे तो टू गुणे x गुणे बी का मान यहाँ पर क्या है दोस्तों, सात बटे चार है। तो यहाँ पर जब टू गुणे एक्स गुणे सात बटे चार होगा तो चार जो है वो टू से दो बार में कट जाएगा और सात बटे दो एक्स आ जाएगा और स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो A square minus two A B plus B square के रूप में ये चेंज हो चुका है। तो इसको कैसे लिखेंगे सर्वप्रथम देखिए ए लिखेंगे तो ए का मान यहाँ पर क्या है, एक्स है, तो एक्स लिख देंगे। उसके बाद चिन्ह आपको हमेशा बीच वाले का लगाना है, यानी हल करते समय हमेशा आपको चिन्ह मध्य वाले का लगाना है, चिन्ह आपको बीच वाले संख्या का ही देखना है। तो यहाँ पर चिन्ह जो है माइनस का है तो माइनस का लिख देंगे। और बी देखिए यहाँ पर बी जो है वो क्या, क्या है यहाँ पर सात बटे चार है, तो सात बटे चार इसको हम यहाँ पर लिख देंगे, सात बटे चार, और दोनों का स्क्वायर कर देंगे। और यकीन मानिए जब इसका आप स्क्वायर करेंगे तब आप यही चीज़ पाएंगे, यही, यानी कि जब इसका स्क्वायर होगा तो x का स्क्वायर फिर माइनस टू ए बी, तो यही चीज़ें आएंगी पूरा यहाँ तक, ठीक। और इसके बाद यहाँ पर क्या बचा है, तीन बटे दो, और बराबर में देखिए दोस्तों सात स्क्वायर, यानी सात का जब वर्ग करेंगे तो उनचास हो जाएगा और चार का जब वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। ओके, अब देखिए इधर कितना बचा, x माइनस सात बटे चार का स्क्वायर, और देखिए इस तीन बटे दो का इधर पक्षांतर कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, उनचास बटे सोलह माइनस तीन बटे दो, ये हो जाएगा। अब देखिए क्या करना है यहाँ पर, x माइनस सात बटे चार का स्क्वायर और बराबर में सोलह और दो का एलसीएम सोलह ही होता है, ठीक। और सोलह का सोलह में भाग देंगे एक बार जाएगा और एक का उनचास में गुणा करेंगे तो उनचास ही आएगा। और माइनस सोलह में जब दो का भाग देंगे तो आठ बार जाएगा और आठ के तीन में जब गुणा करेंगे तो चौबीस ही आएगा। अब इसी इक्वेशन को हम अगले पेज में लिख लेते हैं, फिर आगे इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए दोस्तों हम आ चुके हैं नेक्स्ट पेज में। अब यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, देखिए उसी इक्वेशन को हमने पूरा लिख लिया है और इसको इसी प्रकार से आपको लिख देना है, x माइनस सात बटे चार का स्क्वायर और बराबर में देखिए उनचास में से जब चौबीस को घटाएंगे तो कितना आएगा, पच्चीस आएगा और पच्चीस बटे सोलह आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब इतना देखिए, अब यहाँ पर जो स्क्वायर है दोस्तों इसका आप पक्षांतर करेंगे, स्क्वायर का पक्षांतर करेंगे तो इधर किस में चला जाएगा, अंडर रूट में। तो इधर क्या बचेगा दोस्तों, x माइनस सात अपान चार और देखिए ये रहेगा और बराबर में जब स्क्वायर का इधर पक्षांतर करेंगे तो ये पच्चीस बटे सोलह का पूरा क्या हो जाएगा, अंडर रूट हो जाएगा, इस तरीके से। ठीक है, तो अब देखिए क्या मिलेगा, x minus seven upon four और देखिए बराबर में ये जो पच्चीस है इसका जब वर्गमूल होगा तो पाँच आ जाएगा और सोलह का जब वर्गमूल होगा तो चार आ जाएगा। और ये किसमें आएगा दोस्तों, प्लस माइनस में। ओके, ये प्लस माइनस में आता है वर्गमूल। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर मूल ज्ञात करना है, ठीक है। तो सर्वप्रथम क्या करेंगे, लिख देते हैं प्लस चिन्ह लेने पर, प्लस चिन्ह लेंगे तो मूल दूसरा आएगा और फिर माइनस चिन्ह लेंगे तो फिर दूसरा मूल आएगा। इस तरीके से हमें दो मूल ज्ञात करने हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पर लाइन खींच देते हैं और दोनों तरफ हम लिख लेते हैं अच्छी तरीके से, ठीक है दोस्तों। तो इधर देखिए लिख देते हैं प्लस चिन्ह लेने पर और इधर लिख देते हैं माइनस चिन्ह लेने पर। अब देखिए सर्वप्रथम प्लस चिन्ह वाला करते हैं। यहाँ पर देखिए x minus seven upon four को इसी प्रकार लिख देंगे, x minus seven upon four is equal to, और इसका हम प्लस चिन्ह लेंगे इस बार, और इधर जब करेंगे तब माइनस लेंगे, तो प्लस चिन्ह में ये हो जाएगा पाँच बटे चार। ओके दोस्तों, अब देखिए क्या करेंगे, सेवन अपान फोर का इधर पक्षांतर करेंगे तो x बराबर क्या मिलेगा, five upon four plus seven upon four, यानी कि जो सेवन अपान फोर जो है इधर माइनस में था और इधर जा कर के किसमें हो जाएगा, प्लस में, ठीक है दोस्तों। तो x बराबर यहाँ पर क्या मिल जाएगा, पाँच और सात बारह, और हर समान है इसलिए नीचे चार ही आ जाएगा। तो x बराबर यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा। तो पहला मूल आपको क्या मिला दोस्तों, तीन मिला। अब हमें ज्ञात, ये देखिए एक आंसर आपका ये हो गया, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से ये पहला मूल ज्ञात हुआ। अब हमें दूसरा मूल ज्ञात करना है, तो यहाँ पर देखिए माइनस चिन्ह इसको अब लेंगे तो ये कैसे हो जाएगा, x minus seven upon four और बराबर में ये माइनस फाइव अपान फोर हो जाएगा। ओके, हमने माइनस का चिन्ह ले लिया है। अब इसका इधर पक्षांतर करेंगे तो x बराबर कितना आ जाएगा, minus five upon four plus seven upon four, यानी कि ये जो माइनस का है इधर आकर के प्लस में चला जाएगा। अब x बराबर क्या मिल जाएगा, देखिए ये प्लस माइनस है तो घट जाएंगे, सात में से पाँच घटेगा तो दो आ जाएगा, और बटे में क्या है दोस्तों, सेम संख्या है तो सेम ही आ जाएगा। अब देखिए x बराबर क्या मिलेगा, एक बटे दो, यानी कि दो जो है वो एक से दो बार में और दो से दो बार में चार कट जाता है, तो x की वैल्यू आपको वन अपान टू मिल जाती है। तो इस प्रकार दो मूल ज्ञात हुए, एक ये और एक ये। तो इसी तरीके से आप किसी भी समीकरण के मूल ज्ञात कर सकते हैं एकदम इजी तरीके से। तो यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे।